Good morning everyone. Today topic is AIDS. आज हम बात करेंगे एड्स के बारे में। What is AIDS? AIDS क्या है? एड्स इज ए डिजीज, ये एक बीमारी होती है एड्स, ठीक है। और वायरस क्या होता है इसका? एच आई वी, ठीक है। एड्स, एड्स क्या होता है? एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी सिंड्रोम, ठीक है। तो इसका डेफिनेशन दिया है, it is disease in which there survive loss of body cellular immunity, ठीक है। ये जो डिजीज होती है क्या करता है, जो इम्यूनिटी होता है उस पर अटैक करता है, ठीक है। जो इम्यूनिटी होता है उसे वीक करता है। हम्म। अब बात करेंगे H I V. H I V क्या है? एच आई वी एक वायरस है और ये वायरस किसका है? एड्स का। एड्स डिजीज होती है, उसका एच आई वी वायरस होता है। एच आई वी देखो इसका स्टेज होता है, एक होता है एसिम्प्टोमेटिक, फिर होता है माइनर सिम्टम्स, फिर होता है मीडिएटर और फिर एड्स डिफाइन इलनेस। एसिम्प्टोमेटिक क्या होता है? एसिम्प्टोमेटिक ऐसा होता है जिसमें कोई सिम्टम्स शो नहीं होता। देखो अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है, अगर एच आई वी वायरस कॉज हुआ है तो अगर आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है तो एकदम मतलब आपको अटैक नहीं करेगा, मालूम नहीं पड़ेगा तुरंत कि आपको एच आई वी हुआ है, ठीक है। तो उस कंडीशन क्या रहता है? एसिम्प्टोमेटिक, मतलब जब तक आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग है तब तक कोई सिम्टम्स शो नहीं करेगा, ठीक है। मतलब आपको कमजोरी महसूस नहीं होगी, वेट लॉस नहीं होगा। और C D four count, C D four count क्या होता है? ये होती है इम्यून सेल्स, तो इसका ये वैल्यू रहता है सी डी फोर काउंट। फिर उसके बाद क्या आता है? माइनर सिम्टम्स। माइनर सिम्टम्स क्या होता है? ये है, हाँ ठीक है। माइनर सिम्टम्स में बहुत ही हल्के से सिम्टम्स शो होंगे, माइनर, बिल्कुल माइनर का मतलब बिल्कुल तो छोटा सा। फिर उसका सी डी फोर काउंट क्या रहता है? Five hundred to three fifty, ठीक है। फिर मॉडरेट, मॉडरेट सिम्टम्स में क्या होता है? ये देखिए, हाँ, ल्यूकोपेनिया, पल्मोनरी ट्यूबरक्लोसिस, इसके सिम्टम्स इसमें आ जाते हैं। फिर उसका जो सी डी फोर काउंट होता है वो डिक्रीज हो जा होता जाता है, ठीक है, three fifty to two hundred रह जाता है। फिर उसके बाद एड्स डिफाइनिंग इलनेस, उसमें क्या होता है ये देखिए, हाँ, अल्सर और ये टॉक्सोप्लाज्मोसिस, ये सब उसमें आ जाते हैं। इसका अभी सी डी फोर काउंट फिर क्या होता है, और डाउन होता जाता है। जो हमारी इम्यून सेल्स होती हैं वो और डाउन हो जाता जाती हैं, टू हंड्रेड से भी कम रह जाती हैं। How does H I V work? H I V होता है जो वायरस, वो कैसे वर्क करता है? देखो फर्स्ट में attachment to host C D four cells, जो मतलब इसका वायरस होता है वो क्या सी डी फोर काउंट से अटैच किया, सी डी फोर काउंट हमने आपको पहले ही बताया है, ये इम्यून सेल्स होती हैं उस पर अटैच हुआ। फिर क्या होता है? Reverse transcriptase makes D N A to R N A, हाँ फिर उसके बाद क्या होगा, third step integration into host cell nucleus, हाँ उसमें हो गया फिर रिप्रोडक्शन ऑफ वायरल कंपोनेंट, फिर उसका रिप्रोडक्शन होगा, then assembly of H I V new virus, ठीक है, फिर न्यू वायरस कॉज हो जाएगा, फिर उसके बाद रिलीज हो जाएगा, ठीक है। ये हो गया एच आई वी का वर्क। फिर क्या होता है, मोड ऑफ transmission, मतलब ये डिजीज जो होता है, ये वायरस फैलता कैसे है, ब्लड प्रोडक्ट, मान लो कंटामिनेट ब्लड है किसी का, एच आई वी पॉजिटिव है और वो आपको चढ़ गया तो इससे भी आपको होता है, ठीक है। फिर वेजाइनल फ्लूइड, ये सेक्सुअल डिजीज भी होता है, उससे भी फैलता है, ठीक है। और सीमेन, हाँ तो ये सब उसी में आ जाते हैं। जो ब्रेस्ट मिल्क, जो मतलब मदर का, जैसे कोई H I V positive mother है और उसका ब्रेस्ट मिल्क है तो उसके सीक्रेशन से भी फैल जाता है, ठीक है। मीनिंग ऑफ एच आई वी, हाँ क्या होता है एच आई वी का मीनिंग, मतलब H for human, I for immunodeficiency and V for virus. Human मतलब can live only in human, हाँ। फिर इम्यूनो डिफिशियंसी, इम्यूनो डिफिशियंसी का मतलब सीधा वही होता है, मतलब जो आपकी इम्यूनिटी है डिफिशियंसी मतलब आपको अटैक करेगा, इम्यूनिटी वीक कर देगा, ठीक है। वायरस तो ये हमने पहले भी बताया, जो एच आई वी का वायरस होता है वो रेट्रो वायरस होता है, जो आपने आपको प्रैक्टिकली करके दिखाया था तो उसमें भी बताया था, रेट्रो वायरस होता है आर एन ए वायरस, ठीक है, रेट्रोविरिडी फैमिली होती है। What are the sign and symptoms, मतलब क्या इसके सिम्टम्स होते हैं, क्या शो करेगा तो आपको लगेगा कि हाँ एच आई वी हो सकता है। उसके सिम्टम्स क्या होते हैं, वेट लॉस, मान लो आपका इम्यूनिटी एकदम स्ट्रॉन्ग है, फिर धीरे धीरे डाउन होता जा रहा है, वेट लॉस हो रहा है, तो ये भी एक सिम्टम्स होता है। और फ्रिक्वेंट फीवर एंड स्वेटिंग, मतलब देखिए आपको इम्यूनिटी वीक होगी, क्या होता है फिर, जैसे कोई भी आपको डिजीज होगी होगी उसके अगेंस्ट एंटीबॉडी नहीं बन पाती है, तो बहुत ही मतलब जैसे फीवर आया वो रह रहा है काफ़ी टाइम तक, तो वो सब प्रेजेंट है। Skin and rashes, flaky skin मतलब हाँ जो त्वचा पे धब्बे वगैरह पड़ते जाते हैं जो फंगल टाइप का, तो वो भी एक सिम्टम्स होता है। Difference between H I V and AIDS, तो हमने आपको पहले ही बताया H I V is a virus, ठीक है। एच आई वी क्या है, एक वायरस है, और एड्स क्या है, एड्स वो डिजीज है, ठीक है। एच आई वी कहीं डिजीज नहीं बोलना है आपको, एच आई वी वायरस होता है, ठीक है, किसका, एड्स का, हाँ एड्स डिजीज है, एच आई वी उसका वायरस है। H I V develops into AIDS, हाँ AIDS is a deficiency in the body defence mechanism और immune system, AIDS is required not hereditary, ठीक है, आया समझ में। फिर क्या होता है, मदर टू बेबी में इसका कैसे होता है, मदर से बेबी में ये कैसे फैल जाता है, तो इसका क्या होता है, ड्यूरिंग लेबर और डिलीवरी, तो उसी टाइम पे ये मदर से बेबी में हो जाता है। फिर क्या है आपका कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म, एच आई वी वही ह्यूमन इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस, वो बताया ही है उसका, वो दिख रहा है। फिर ये क्या होता है, शेयरिंग निडल्स, मान लो किसी का एच आई वी पॉजिटिव है और उसका निडल प्रिक हुआ और वही आपको प्रिक हो गया है, तो वो सिरिंज या निडल से भी आपको फैल सकता है, ठीक है।
और क्या हो रहा है, अनस्टरलाइज्ड ब्लेड एंड रेजर। जैसे आप बहुत सी जगह देखते होंगे कहीं पे जहाँ आप शेव वगैरह कराते हैं तो वहाँ पे भी ये कंडीशन रहती है कि मान लो रेजर से जैसे किसी का कट लगा हो, मान लो उसे एच I V positive है, देन वही अगर आपके लग गया तो हो सकता है ये भी एक transmission का रहता है कि इससे भी फैल सकता है। तो जहाँ भी आपको मेनली याद रखना है, कहीं भी जाना है तो ये मोस्टली याद रखें कि वो उसे चेंज करता है कि नहीं, ये भी एक मतलब कंडीशन रहती है कि इससे भी बहुत ज़्यादा फैलती है ये बीमारी, ठीक है। थ्रू सेक्स, सेक्सुअल डिजीज तो है ये आपको पहले ही बताया, ओरल एंड एनल सेक्स, जो सेक्सुअल है तो वो सेक्स करने से भी ये फैलता है, ठीक है। आगे क्या है, statistic in the end of 2013, the first AIDS cause in India was detected in 1986 in Chennai. ये हमने पहले ही बताया, ठीक है। जो एड्स है फर्स्ट केस इंडिया में कहाँ मिला था, चेन्नई में मिला था। ये क्वेश्चन बनता है आपको कहीं भी आप जैसे देने जाओगे थ्योरेटिकल एग्जाम या प्रैक्टिकली तो ये मोस्टली पूछ लिया जाता है जब कभी कि मतलब इंडिया में फर्स्ट केस कहाँ मिला था, तो उसका जवाब होगा चेन्नई, ठीक है। और उसका अगर कोई ईयर पूछ-, पूछता है तो 1986, 1986 में कंडीशन बनती है इसका भी, ठीक है। According to the W H O, W H O क्या होता है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, जो मतलब पूरी हेल्थ को देखता है, ठीक है। There was approximately 35 million people world wide living in H I V AIDS in 2013, ठीक है। कितने मतलब W H O W H O के अकॉर्डिंग 35 मिलियन पीपल इससे क्या कर रहे हैं, सफरिंग, स्ट्रगल कर रहे हैं, ठीक है। Four point five, four point four million people living with the H I V positive in India. ये भी देखो, हाँ क्वेश्चन बनता है अकॉर्डिंग टू 2013 के सर्वे के आधार पर अगर पूछ लिया जाता है कि मतलब कितने पीपल इंडिया में एच आई वी से सफ़र कर रहे हैं, तो उसका जवाब आपका रहेगा 4.4 मिलियन, ठीक है। हाँ, इंडिया है the third largest no people of living with H I V in 2013, ठीक है। इससे जागरूक होना बहुत ज़रूरी है एच आई वी से, क्योंकि ये मतलब बहुत ही घातक बीमारी बोल सकते हैं एक तरीके से, ठीक है। How H I V is not transmitted. देखो मान लो ऐसा बहुत सी मतलब गलत धारणाएँ हो जाती हैं कि जैसे किसी को मान लो अगर आपको एच I V positive है तो बहुत ही उसे उस कंडीशन से देखने लगते हैं, तो मतलब एच I we कैसे मतलब नहीं फैलता है, तो वो भी जान के रखो। जैसे किसी को एच I V positive है और आप उसे हक कर लेते हो, मतलब उसके गले लगते हो, तो उससे एच I we नहीं फैलेगा, ठीक है। Contact with sweat, tears, urine और फेसेस, मतलब देखो अगर साथ खाना खा लिया उस कंडीशन में टीयर्स उसके आँसू से नहीं फैलेगा और यूरिन और फेसेस इससे भी नहीं फैलेगा, ठीक है। Breathing swimming in the same pool, मान लो एक ही पूल में आप नहा रहे हो और उसी में कोई एच I we से सफ़र कर रहा है पेशेंट, वो भी नहा रहा है, तो उस कंडीशन में भी एच I we नहीं फैलेगा। पूछ लिया जाता है कहीं इंटरव्यू बेसिस पे कि मान लो कि मतलब किसी पॉजिटिव पेशेंट के साथ अगर आप स्विमिंग पूल में नहा रहे हो तो क्या आपको एच I we होगा, तो उसका जवाब होगा नहीं, ठीक है। हाँ, sharing cooking utensils, cups, toilet seats, bedding, telephones और टॉवल्स, ठीक है।
समझ आया? मतलब आप जिस टॉवल से कर रहे हो उसी से अगर वो भी नहा धो रहा है या टेलीफोन यूज कर रहा है कुछ भी, तो उस कंडीशन में भी नहीं होगा एच आई वी, ठीक है। Eating food prepared by an affected person, किसी एच आई वी पॉजिटिव पेशेंट के खाना बनाया है और वो आप खा रहे हो तो उस कंडीशन में भी आपको एच आई वी नहीं होगा। इंटरव्यू में सबसे ज़्यादा यही क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि मतलब किस तरीके से नहीं हो रहा है, ठीक है। आगे आपको मीनिंग ऑफ एड्स, एड्स का फुल फॉर्म आपको बताएँ, acquired immuno deficiency syndrome, acquired not born with, ठीक है, transmitted from person to person, ये मतलब पर्सन से दूसरे पर्सन में होता है। Immune body defence system, immunity तो आप सभी जानते हो कि इम्यूनिटी क्या होता है, body defence system. It affect the body of immune system, the part of the body, क्योंकि उसके देखिए एड्स के उसी डेफिनेशन में आपको पूरा दिख रहा है। एड्स की अगर आपकी मीनिंग देखोगे उसी में पूरा उसके बारे में समझ आ जाएगा। Deficiency not working properly, deficiency का मतलब नॉट वर्किंग प्रॉपरली, ठीक है। Manufacturing of the body immune system. Syndrome क्या होता है, एक group of sign and symptoms. Someone with AIDS may experience a wide range of different disease, ठीक है। समझ आया आप लोगों को? हाँ।